Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं एक स्किन केयर प्रोडक्ट लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही फेमस है, हाई हाई डिमांड प्रोडक्ट है और बेस्ट सेलर है। वो है गुड वाइब का रोज़ Glow Serum, जिसकी मैं आपसे बात कर रही हूँ। ये काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, आपने इसके रिव्यू देखे होंगे बहुत सारे। तो बट मैं इसको टू मंथ से यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने कहा चलो अब मैं इसका रिव्यू देती हूँ, जो जो इससे मुझे फ़ायदे हुए, ये इसने मेरी स्किन पे क्या काम किया, तो उसके बारे में मैं इसका रिव्यू आपके साथ दे रही हूँ। मैं कहा इतने सारे रिव्यू हैं तो उस लिस्ट में मैं भी शामिल हो जाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ ये ना कार्डबोर्ड की पैकेजिंग में आता है। तो मेरे पास वो जो पैकेजिंग है वो मैंने फेंक दी है। तो ये कांच की शीशी है, जो इसका ड्रॉपर है वो भी कांच का ही है, ठीक है। ये थ्री साइज़ में आता है, एक है टेन, थ्री बॉटल्स में आता है, थ्री साइज़ है, ten M L, thirty M L and fifty M L. तो जो ये बॉटल है ये थर्टी एम एल है, इससे छोटी वो टेन एम एल की थोड़ी इतनी सी होगी, ठीक है, इतनी छोटी सी है, वो टेन एम एल की है। तो जो इसका प्राइस है three three ninety nine rupees इसका प्राइस है। ये आपको पर्पल से आ, सेल लगी होती है, अब जैसे न्यू ईयर चलेगी, डिस्काउंट वगैरह में आपको ये बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाएगा। और दूसरी बात ये है कि ये कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है, ये ओनली आपको पर्पल वेबसाइट पे ही मिलेगा। तो आपको उस इसको परचेज़ करने के लिए उसको डाउनलोड करना पड़ेगा, ऐप को डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने फ़ोन में, तो आप वहाँ से इस प्रोडक्ट को ले सकते हैं, ठीक है। तो ये रोज़ हिप है, जो रोज़ होते हैं उसके जो पीछे का भाग है, पार्ट होता है, उसका ये सीरम बना हुआ है, ठीक है। और इसमें इन्होंने इसके बेनिफिट, how to use, तो मतलब कि इसके बेनिफिट क्या हैं, इसको यूज़ कैसे करना है, सब इसके में मेंशन किया हुआ है। और जो इसकी एक्सपायरी डेट है वो दो ईयर तक हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये सीरम है इसका फ़ायदा ये है कि इसने मेरी स्किन पे बहुत अच्छे से वर्क किया है। मैं इसको टू मंथ से यूज़ कर रही हूँ, मेकअप से पहले भी यूज़ कर रही हूँ और नाइट समय भी यूज़ करती हूँ। जैसे मैं नाइट को सोने से पहले भी इसको लगाती हूँ। एंड इसको मैं अपने स्किन केयर उस स्किन केयर जब मैं अपनी स्किन केयर करती हूँ तब भी मैं इसको यूज़ करती हूँ। तो गाइज़ इस ये जो मॉइस्चराइज़र होता है ना, जब हम सर्दियों में मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, हमें सर्दियों गर्मियों सब में मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए। तो जो हम मॉइस्चराइज़र लगाते हैं तो वो मॉइस्चराइज़र हमारी स्किन के ऊपर होता है, तो डीप लेयर तक वर्क नहीं करता, डीप लेयर तक नहीं जाता। जो सीरम का काम होता है वो हमारे स्किन के डीप लेयर तक वर्क करता है, ठीक है। ये आपके डीप लेयर तक जाएगा, आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है, ये मॉइस्चराइज़र करता है। जैसे पिगमेंटेशन होते हैं, डार्क स्पॉट होते हैं, ये उसको कम करता है। बट मेरे डार्क स्पॉट और पिगमेंटेशन तो नहीं थे, बट मेरी स्किन पे डलनेस थी और छोटे छोटे जो तिल हो जाते हैं ना आपकी स्किन पे, वो मेरी स्किन पे काफ़ी हो रहे थे, दस बारह तो थे, काफ़ी सारे थे छोटे छोटे। बट जब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ तो मेरी स्किन पे एक ग्लो आया है एंड मेरी स्किन पे इसने जो निशान थे, वो जो तिल थे छोटे छोटे, वो मुझे उसकी प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो गई। अब मेरे बिल्कुल भी नहीं है, बस एक है और ये है, ये तो मेरे है ही है, ये दो तो है ही, बट जो छोटे छोटे हो जाते हैं वो आपकी स्किन पे अच्छे नहीं लगते, तो वो जो तिल थे ना छोटे छोटे से, तो वो मुझे प्रॉब्लम इससे ख़त्म हो चुकी है, वो मेरे फेस पे अब नहीं है। मैं इसको यूज़ कर रही हूँ डेली, बट ये है कि आपको इसको डेली यूज़ करना पड़ेगा। ये बहुत अच्छा सीरम है, अफोर्डेबल है। अगर आप एक अच्छा अफोर्डेबल और एक अच्छा सीरम ढूंढ रहे हैं, ये हर स्किन के लिए, हर स्किन के अकॉर्डिंग है। आ, ये नहीं है कि ऑयली स्किन पे वर्क नहीं करेगा, ड्राई स्किन, ये normal to dry skin, oily skin सब पे वर्क करता है। बट ये है कि जब बहुत ही गर्मी, जैसे बहुत गंदी वाली गर्मी सी होती है ना समर में, तो उस टाइम ये ऑयली स्किन वालों पे थोड़ा सा ऑयली कर सकता है हल्का सा। बट ये बिल्कुल बाकी अब जैसे विंटर है, विंटर में तो कोई भी इसको, कोई भी सेंसिटिव, ऑयली, ड्राई सब स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सीरम है। अगर आप इसको मेकअप से पहले यूज़ करते हो तो ये आपकी स्किन को ग्लोइंग करता है, आपके मेकअप को भी ग्लोइंग सी लुक देगा एक। तो जो इसका टेक्सचर है वो मैं आपके साथ अभी चेक करते हैं। हाँ, ये इसका ड्रॉपर है, तो आपको इसको लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये आराम से लग जाएगा। और ये इसका ड्रॉपर है, इसको देख सकते हो, ये इसका ड्रॉपर है, ठीक है। अब मैं आपको लगा, लगा कर दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने थोड़ा कम ले लिया है, थोड़ा ले लूँ। हम्म, अब ठीक है, ठीक है। आप देखो इसको, ठीक है। अब ये मैं लगा रही हूँ ना, आप ऐसे लग रहा है कि जैसे बहुत ऑयली है। ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि ये ऑयल जैसा है। ये इतने आराम से आपकी स्किन में ऑब्जर्व होता है ना, आप अभी देखना, अभी इसका डिफरेंस मैं आपको दिखाऊंगी। या बिल्कुल भी ये चिपचिपा नहीं है, बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं है। को देखो और मेरे इस हैंड को देखो, आप देखो कितना शाइन है, कितना आपके फेस को इतना ग्लो, इतना अच्छा ग्लो प्रोवाइड करेगा ना ये आपको, बहुत ही अच्छा। तो गाइस आप अगर अफोर्डेबल एक अच्छा ही अच्छा सीरम, एक अफोर्डेबल सीरम अगर आप ढूंढ रहे हैं, आपको चाहिए तो आप इस सीरम के साथ जा सकते हैं। आ, ये बहुत अच्छा सीरम है। आ, मेरा तो ये फेवरेट है, तो मैं आपको अभी लगा कर भी दिखाऊंगी कि आपने इसको कैसे लगाना है। आपने अपनी इसकी अपने फेस वॉश कर लेना, उसके बाद लगाना, आप देखिएगा। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, अगर आपको मेरी वीडियो से कुछ भी नॉलेज मिला है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब तो मेक श्योर आपने कर दिया होगा। अगर नहीं किया तो प्लीज़ मेरी वीडियो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके साथ एक अच्छी अच्छी video, makeup video view review आपके साथ शेयर करूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।